2025 के विधानसभा चुनाव में Tejashwi Yadav को मुख्यमंत्री बनाने के लिए लालू प्रसाद यादव बड़ी रणनीति तैयार कर रहे हैं। देखिए, एक नाम राजेश रंजन उर्फ Pappu Yadav का सामने आ रहा है। पूर्णिया से निर्दलीय सांसद हैं और आपको बताएँ कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले Pappu Yadav, लालू प्रसाद यादव और Tejashwi Yadav से मुलाकात करने गए थे। दरअसल पूर्णिया लोकसभा सीट से महागठबंधन से आरजेडी के टिकट के लिए Pappu Yadav एक नजर लालू प्रसाद यादव पर भी देखे थे, लेकिन Lalu Yadav ने उन्हें टिकट नहीं दिया और वहाँ से बीमा भारती को चुनावी मैदान में उतार दिया। उसके बाद Pappu Yadav अपनी पार्टी का विलय कांग्रेस के साथ किए, लेकिन कांग्रेस भी उन्हें टिकट नहीं दी क्योंकि महागठबंधन के खाते में वह सीट आरजेडी कोटे से चला गया, जहाँ से आरजेडी ने बीमा भारती को चुनावी मैदान में उतार दिया और Pappu Yadav निर्दलीय चुनाव लड़े और जीत हासिल की। लेकिन सबसे बड़ी बात कि अब लालू प्रसाद यादव अपने उन तमाम साथी को वापस ला रहे हैं जो आरजेडी से नाराज होकर चले गए थे। देखिए, Lalu Yadav इस बात को समझ गए हैं कि अगर Tejashwi Yadav को मुख्यमंत्री बनाना है तो फिर तमाम जो नाराज साथी हैं उनको वापस लाया जाए और महागठबंधन को, आरजेडी को मजबूत किया जाए। देखिए, हाल ही में मोहम्मद शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा साहब और हेना साहब को आरजेडी में शामिल कराया गया। इसके पीछे की बड़ी वजह है कि जो मुस्लिम वोटर हैं वह आरजेडी से दूर जा रहे थे, छिटक रहे थे, इसलिए मुस्लिम वोटरों पर पकड़ बनाने के लिए हेना साहब और ओसामा साहब को पार्टी में शामिल कराया गया। लेकिन अब Pappu Yadav के तरफ नजर भी है और आरजेडी के तमाम कार्यकर्ता, नेता वो भी चाहते हैं कि Pappu Yadav आरजेडी में आ जाएँ तो माहौल कुछ और होगा, क्योंकि देखिए बड़ा नाम है Pappu Yadav का। इस बार पूर्णिया से निर्दलीय सांसद बने हैं, लेकिन इतिहास उनका भी आरजेडी परिवार से रहा है। कभी लालू प्रसाद यादव को अपना गार्जियन मानते थे, पिता तुल्य मानते थे Pappu Yadav. Tejashwi Yadav को अपना छोटा भाई Pappu Yadav मानते हैं।
लेकिन इस बार पूर्णिया चुनाव में जो लोकसभा का चुनाव हुआ, आपको याद होगा कि Pappu Yadav को हराने के लिए Tejashwi Yadav बड़ा प्लानिंग किए। इतना ही नहीं बल्कि उन्होंने मंच से कह दिया था कि आप एनडीए को वोट दे दीजिए, नहीं तो महागठबंधन को, लेकिन निर्दलियों को मत दीजिए। लेकिन अब आरजेडी के जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वह भी चाह रहे हैं कि Pappu Yadav अगर आरजेडी में आ जाएं तो फिर माहौल कुछ और होगा और तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनने से कोई नहीं रोक सकता है। देखिए, झारखंड हाल ही में चुनाव हुआ, Pappu Yadav वहां पर घूम घूम कर प्रचार किए Tejashwi Yadav वाले महागठबंधन की, और तेजस्वी के कैंडिडेट के लिए भी संजय यादव, उनके लिए भी Pappu Yadav प्रचार किए। तो अब कयास लगाया जा रहा है, एक मंच पर जब शपथ समारोह था हेमंत सोरेन की, बीते दिन 28 नवंबर को चौथी बार झारखंड के मुख्यमंत्री बने, तो एक ही मंच पर Tejashwi Yadav हो, Pappu Yadav हो, कांग्रेस नेता राहुल गांधी हो, तमाम बड़े नेता वहां पे मौजूद थे, महागठबंधन के तमाम बड़े-बड़े नेता थे। तो अब यह खबरें सामने आ रही है कि Pappu Yadav का इंतजार है कि भाई आरजेडी में कब आएंगे। लालू प्रसाद यादव भी चाहते हैं और आरजेडी के तमाम नेता कार्यकर्ता टकटकी लगाए हैं कि अगर राजेश रंजन उर्फ Pappu Yadav आरजेडी में आ जाएं तो फिर 2025 में तेजस्वी का जो कद है वह और बढ़ जाएगा और मुख्यमंत्री बनने से कोई नहीं रोकेगा। देखिए, Pappu Yadav जहां जहां भी झारखंड में प्रचार किए जेएमएम के पक्ष में, वहां वहां महागठबंधन का उम्मीदवार जीता, एक दो सीट छोड़कर। तो Pappu Yadav का जनादेश जो है वह अब काफी ज्यादा बढ़ गया है। लोकप्रिय नेता हैं, चर्चा में रहते हैं। Pappu Yadav शुरू से ही हमेशा सबसे ज्यादा चर्चा उनकी होती है। और यादव के जो कहा जाता था कि लालू प्रसाद यादव बड़े नेता हैं, तो Pappu Yadav भी अभी के समय में यादव के नेता बने हैं। आप पूर्णिया लोकसभा सीट का आंकड़ा देखिए, मुस्लिम और यादव जो वोटर हैं वह Pappu Yadav के तरफ विश्वास दिलाए, यानी कि सीमांचल के इलाके में Pappu Yadav का दबदबा आज भी है। अगर आरजेडी Pappu Yadav को साथ नहीं लेती है तो फिर सीमांचल के जो तमाम विधानसभा सीट हैं वहां पर मामला बिगड़ सकता है।
Tejashwi Yadav के पार्टी को नुकसान हो सकता है और लालू प्रसाद यादव इस बात को जानते हैं भली भांति, इसीलिए अब Pappu Yadav के तरफ जो नजर है वह आरजेडी का है, लालू प्रसाद यादव का है। और आरजेडी के तमाम नेता कार्यकर्ता भी चाहते हैं कि Pappu Yadav फिर से साथ आ जाए। देखिए, साल 2014 में Pappu Yadav आरजेडी के सिंबल से चुनाव लड़े और पूर्णिया सीट से उन्होंने जीत हासिल किया, पांचवी बार सांसद बने। लेकिन 2019 में Pappu Yadav मधेपुरा सीट से चुनाव लड़े और हार गए। देखिए, कहीं ना कहीं एक बड़ा इतिहास आरजेडी से रहा है Pappu Yadav का। तो Pappu Yadav और राजद परिवार की जो संबंध है वह कोई आज का नहीं है, बहुत पहले से है। लालू प्रसाद यादव को पिता तुल्य राजेश रंजन और Pappu Yadav मानते हैं और Tejashwi Yadav को छोटा भाई हमने पहले भी आपको बताया है। तो अब Pappu Yadav को अगर आरजेडी अपने पास लाती है तो आरजेडी को भाई फायदा जरूर होगा। सीमांचल का इलाका है जहां आज भी Pappu Yadav की लोकप्रियता है और आपने देखा भी कि किस तरीके से निर्दलीय चुनावी मैदान में Pappu Yadav ने बाजी मारा। तो अब चर्चा तो हो ही रहा है कि भाई Pappu Yadav कब आएंगे, राजद का हिस्सा कब बनेंगे, कब बिहार में तेजस्वी का सरकार बनेगा। और आरजेडी वो तमाम काम अब जुट चुकी है, प्लानिंग हो रही है कि भाई यादव और जो मुस्लिम वोटर हैं उसमें अब कहीं से भी सेंधमारी ना हो, तमाम जो नाराज साथी हैं उनको ढूंढकर अब वापस लाया जा सकता है। बहरहाल आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।